मैं चाहती हूँ कि इस गंटन तर्दिवस पर लोगों में ऐसा बदलाव आए, उनकी सोच में ऐसा बदलाव आए जैसे हम अपने देश के लिए एकता की भावना अपने मन में रखते हैं उसी तरह से स्वच्चता की भावना भी हमारे मन में होनी चाहिए जैसे हम चाहते हैं कि हमारा घर साफसुत्र हो ये देश भी हमारा है तो हमें इसको साफसुत्रा रखना चाहिए और अपने साथ साथ हमें लोगों को रोकना भी चाहिए कच्रा फैलाने से और सफाई के लिए उनको प्रेरित करना चाहिए बच्चों को भर बेट खाना मिले और उनको प्री एजुकेशन दी जाए हमारी जो न्याय विवस्ता है उसमें सुधार होना चाहिए मैं चाहते हूं कि जो महंगाई बढ़ रही है वो कम हो जाए और जो गरीब गरीब इंसान है उनको टो टाइम का खाना मिले गरीब लोग है गरीब नहीं भलकि सभी लोगों को फ्री एलाज मिले क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं पैसे की विज़े से अपने जान गवा देते हैं और मैं चाहते हूं कि फ्री एलाज हो सबका और सब अपनी जिंदगी सही से गुजारे ज यहां, आजकल हमारे देष में देख रहे हैं, हर तरफ दंगा पसार ना किसी में भाइचारी की भावना नहीं देखी जाएं तो मैं चाती हूँ कि पूरे देश, हमारे देश में भाइचारे की भावना, लोग जाती पाती, धरम, छेत्र, अमीरी, गरीबी, इस भावना से दूर रहकर एकता की भावना से रहे, भाइचारे की भावना हमारे देश में होना की आवश्यक है, तो मैं चाती हूँ कि मेरा द देश में बेरोजगारी की समस्या खतम हो जाए क्योंकि बेरोजगारी कई अपराधों को जनम देती है और इसके लिए सबसे पहले तो हमारी शिक्षा नीती में सुधार करना चाहिए हमारी शिक्षा नीती में स्किल्स पे जादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि अगर बच्च इस दो को कन्प्युतर का सिखाया जाता है मोगाइल Flosure सिखाई जाते हैं। बच्चे और ब्यूटी पार्लर का करते हैं, तो कई बच्चे इसी सही अपनी रोजी रोटी कमा रहे हैं, जो हमारे पास आउट बच्चे हुए हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि ऐसा ही हर स्कूल में होना चाहिए, ताकि बच्चे अपनी एजुकेशन प्राप्त करने के बाद अपने पाउं पे खड़े हो जाएं